Hello friends, welcome back. आज हम जिस न्यूज़ के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो Globus Spirits से रिलेटेड है। Globus Spirits ने अभी 5 अक्टूबर 2023 को एक बोर्ड मीटिंग हुई थी इनके यहाँ, जिसका कुछ आउटकम आया था, उसको इन्होंने एक्सचेंजेस को दिया है। उसके अनुसार कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 5 अक्टूबर 2023 को आयोजित अपनी मीटिंग में board sorry board beverage private limited को कंपनी की सब्सिडरी के रूप में गठन को मंजूरी दी है। इनकी एक इन, एक कंपनी थी, पहले से भी थी बोर्ड बेवरेज प्राइवेट लिमिटेड, उसको इन्होंने अपनी एज ए सब्सिडरी उसको अप्रूव कर दिया है। ये जो कंपनी है बोर्ड बेवरेज प्राइवेट लिमिटेड, ये रेडी टू ड्रिंक सेगमेंट में काम करती है और अल्कोहलिक बेवरेज इंडस्ट्री से रिलेटेड है। Globus Spirits Limited इस सहायक कंपनी में अधिकतम छह करोड़ रुपए का इन्वेस्ट करेगी। Globus Spirits Limited के पास बोर्ड बेवरेज प्राइवेट लिमिटेड में मैनेजमेंट कंट्रोल के साथ साथ 51.13% की मेजोरिटी शेयर होल्डिंग भी होगी। एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि जो ये कंपनी है बोर्ड बेवरेज प्राइवेट लिमिटेड है, ये रेडी टू ड्रिंक सेगमेंट में काम कर रही है और रेडी टू ड्रिंक सेगमेंट एक तरीके से एक एग्जांपल हम ले लेते हैं तो वो है beer segment है। फिलहाल जितना समझ में आता है, एक्चुअली इन्होंने कुछ अनाउंस नहीं किया इस तरीके से कि क्या प्रोडक्ट होगा, किसके ऊपर ये काम कर रहे हैं, लेकिन रेडी टू ड्रिंक जो सेगमेंट है एक तरीके से beer segment होगा, तो उस फील्ड में ये आने की कोशिश कर रहे हैं। और अगर ये सब कुछ सही है और जैसा मैं कह रहा हूँ अगर ऐसा ही है तो ये इस कंपनी के लिए बहुत बड़ा एक ग्रोथ का पाथ क्रिएट हो जाएगा जो आने वाले टाइम में आपको देखने को मिलेगा। भारत में रेडी टू ड्रिंक market की वैल्यू साइज जो है फाइनेंशियल ईयर 2020 में 3.8 करोड़ लीटर थी, जो फाइनेंशियल ईयर 2025 तक इसके बढ़कर 6.56 करोड़ लीटर होने की उम्मीद है। देखिए just double, near about double हो जाएगा। और लेटेस्ट रिपोर्ट के अनुसार रेडी टू ड्रिंक market में 10.29% in value and 12.15% in volume और वो 10.29% इन वैल्यू की कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट से ग्रोथ होने का अनुमान है। तो अगर ये सब कुछ सही रहता है तो इतना जबरदस्त इसमें ग्रोथ देखने को आपको मिल सकती है, जिसकी वजह से इस कंपनी के शेयर में भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी, एक अच्छा खासा इंक्रीमेंट आपको देखने को मिलेगा। यंग अर्बन अर्बन एडल्ट्स विशेष रूप से 20 से 35 वर्ष की एज के कंज्यूमर्स के बीच अल्कोहलिक रेडी टू ड्रिंक में बढ़ते इंटरेस्ट और भारत में market की ग्रोथ का सपोर्ट कर रही है। डिस्पोजेबल इनकम के बढ़ते लेवल्स और मेजर सिटीज में बार एंड पब्स की बढ़ती संख्या से इस ट्रेंड को बढ़ावा मिल रहा है। देखिए क्या होता है, आपने खुद भी देखा होगा जितनी भी बड़ी-बड़ी सिटीज हैं उसमें बार्स और पब्स जो हैं बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से क्या होगा, ये जो रेडी टू ड्रिंक है इसकी जो ग्रोथ है वो अच्छी खासी मतलब एक बहुत हाई लेवल पे कंपाउंड कंपाउंड एक तरीके से एक बहुत तेजी से ग्रोथ होने वाली है। तो उस चीज़ को देखते हुए इस कंपनी की ग्रोथ भी अच्छी खासी देखने को मिलती है और आने वाले में आने वाले समय में भी आपको इसके जो ग्रोथ में आपको अच्छा खासा इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। डिस्पोजेबल इनकम के बढ़ते लेवल्स और मेजर सिटीज में बार और पब की बढ़ती संख्या से इस ट्रेंड को बढ़ावा मिल रहा है। इसके अलावा स्ट्रॉन्ग न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट के विकास से देश में अल्कोहलिक रेडी टू ड्रिंक की सेल बढ़ रही है। तो कंपनी का अनुमान है कि अगर सब कुछ सही रहा तो आने वाले टाइम में इस segment से कंपनी को अच्छी खासी ग्रोथ, रेवेन्यू ग्रोथ भी मिलेगी और शेयर में इंक्रीमेंट भी आपको देखने को मिलेगा। बोर्ड बेवरेज प्राइवेट लिमिटेड को 2020 में अनंत गुप्ता और विनायक गुप्ता द्वारा इनकॉर्पोरेट किया गया था। अनंत गुप्ता और विनायक गुप्ता जो हैं ग्लोबल स्पिरिट के प्रमोटर भी हैं। यह एक innovative alcoholic alcohol beverage startup है। सितंबर 2021 में इन्होंने बाजार में एंट्री ली, मुंबई और पुणे में नो लेबल और ओरिजिनल मीट को लॉन्च करके। जून 2022 तक इसका विस्तार इन्होंने दिल्ली और हरियाणा तक कर लिया था। तो ये एक तरीके से एक सब्सिडरी इन्होंने बनाई है और सेकंड चीज़ ये beer market में एंट्री ले रहे हैं। थर्ड चीज़, अगर ये जैसा मैं कह रहा हूँ या जैसा इसमें जितना इस लेटर में देखने को मिल रहा है, अगर ये सब सही है तो आने वाले टाइम में इस कंपनी में भी और इसके शेयर में भी अच्छा खासा आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी। Thank you. और अगर ये इसको आप वीडियो को सबके पास तक पहुंचाएं और अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की शेयर market से रिलेटेड न्यूज़ आपको लगातार मिलती रहे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।